Hello friend, welcome to my channel. गले का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम बकरम लेंगे। बकरम की लंबाई साढ़े आठ इंच है और चौड़ाई नौ इंच है। बीच में से हम बकरम को फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम तीन इंच दो पॉइंट की चौड़ाई नापकर ऐसे टिक लगाएँगे। अब हमें लंबाई नापनी है तो ये देखिए, साढ़े सात इंच की लंबाई नापकर यहाँ पर टिक लगाएँगे और स्केल की सहायता से इन दोनों टिक को हम ऐसे लाइन अप कर लेंगे। दोनों साइड से लाइन अप करने के बाद अब हम यहाँ से हल्का सा गोल शेप में लाइन अप करेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा हमें लाइन के बाहर भी ऐसे लाइन अप कर लेना है। अब हम बकरम को यहाँ से घुमाकर अंदर की तरफ़ हल्का सा गोल शेप में ऐसे लाइन अप कर लेंगे। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब थोड़ी सी दूरी पे हम दोनों साइड से स्केल की सहायता से ऐसे लाइन अप कर लेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी cutting कर लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। इस तरीके से डिज़ाइन को कट करने के बाद इस्त्री की सहायता से हम डिज़ाइन को कपड़े पे चिपका लेंगे और किनारे के साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और गले के डिज़ाइन को सूट के कपड़े में ज्वाइंट करेंगे। तो ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े में हम गले की डिज़ाइन को यहाँ पर लगाएँगे और इसके बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ पर हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद जिस शेप में हमारा गले का डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में हम डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। सिलाई के हल्के से बगल में एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। डिज़ाइन को प्रॉपर शेप में फोल्ड करने के लिए डिज़ाइन की कोने की साइड में हल्का सा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हम डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करेंगे।
डिज़ाइन को सीधा करने के बाद अब हम डिज़ाइन को इस्त्री कर लेंगे, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए, आगे की साइड से भी हमारे डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आई है। अब हम सूट के कपड़े को ऐसे फोल्ड कर लेंगे और एक लंबा सा चौड़ा सा बकरम लेंगे। बकरम की लंबाई पाँच इंच है और इसकी चौड़ाई बारह इंच है। बकरम को ऐसे फोल्ड करेंगे, यहाँ गले की डिज़ाइन में अंदर की तरफ ऐसे लगाएँगे। ये देखिए, ऐसे हमें बकरम को लगाना है गले की डिज़ाइन में और यहाँ से हमें ऐसे लाइन अप कर लेना है। इस लाइन को लाइन अप करने के बाद अब हम यहाँ से तीन इंच की चौड़ाई नापेंगे। ये देखिए, जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में तीन इंच की चौड़ाई नापकर ऐसे टिक लगाना है और इस टिक को हमें लाइन अप कर लेना है। अब हम स्केल की सहायता से यहाँ पर तिरछी में लाइन अप कर लेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी cutting कर लेंगे। इस तरीके से डिज़ाइन की cutting करने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। ये देखिए, डिज़ाइन को इस तरीके की सहायता से हमें कपड़े पे चिपका देना है। किनारे के साइड से ये देखिए हमने परफेक्ट शेप में कपड़े को कट कर लिया है और यहाँ से हम हल्का हल्का कपड़े को फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। दोनों साइड से कपड़े को फोल्ड करके सिलाई कर लेना है। अब हमें इस डिज़ाइन में मार्केट वाले पाइपिंग को लगाना है तो उसके लिए हमने उरेबी कटा हुआ एक लंबा सा कपड़ा लिया है जिसकी चौड़ाई दो इंच है। कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पर लगाएंगे और जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे लगाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब हम यहाँ से कपड़े को ऐसे फोल्ड कर लेंगे। कपड़े को ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें, किनारे की साइड में हल्का सा हमारा दूसरे कलर का कपड़ा दिखना चाहिए। इस तरीके से आप मार्केट जैसा पाइपिंग अपने डिज़ाइन में इजीली बनाकर तैयार कर सकती हैं। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे और बिल्कुल इसी तरीके से डिज़ाइन के दूसरे साइड में भी ऐसी पतली पाइपिंग बनाकर तैयार कर लेंगे। दोनों साइड में पतली पाइपिंग बनाने के बाद अब हम इस डिज़ाइन में डोरी के डिज़ाइन को ज्वाइंट करेंगे। तो दो इंच की लंबाई नापकर हमें ढेर सारी डोरी की cutting कर लेनी है। डोरी को फोल्ड करके डिज़ाइन के किनारे की साइड में हम यहाँ पर लगाएंगे।
ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से डोरी को फोल्ड करके यहाँ किनारे की साइड में लगाना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। डोरी को ऐसे लगाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद फ्रेंड, अब हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई हमने पंद्रह इंच ली है और इसकी चौड़ाई दो इंच है। दोनों साइड से कपड़े को फोल्ड करके हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और इस चौड़ी पट्टी को हम बीच में से ऐसे फोल्ड करके दो भागों में कट कर लेंगे। चौड़ी पट्टी को हमें गले की डिज़ाइन में ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, चौड़ी पट्टी को यहाँ पर ऐसे लगाएँगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। गले की डिज़ाइन में एक साइड में हमने चौड़ी पट्टी को ज्वाइंट कर लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से गले की डिज़ाइन के दूसरे साइड में भी हमें चौड़ी पट्टी को ज्वाइंट कर लेना है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद यहाँ से हम एक्स्ट्रा चौड़ी पट्टी को कट कर लेंगे। अब जो हमारा ये डोरी का डिज़ाइन है, इसे हम गले की डिज़ाइन में यहाँ पर ऐसे लगाएँगे। सिलाई की स्टार्टिंग हमें यहाँ से करनी है। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाकर हमें इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद सुई धागा की मदद से या फैब्रिक ग्लू की मदद से हमें डिज़ाइन में मोती को लगा देना है। तो ये देखिए, हम मोती को यहाँ पर ऐसे लगा लेंगे और जो हमारा चौड़ी पट्टी का डिज़ाइन है उसमें भी हमें यहाँ पर मोती को लगा लेना है। इसी के साथ हमारा डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो चला है। आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। Thanks for watching my video.